बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my YouTube channel Iqra Boutique. Iqra Boutique में मैं आप सब लोगों को एक मरतबा फिर से वेलकम कहूँगी। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, फिट होंगे और ठीक ठाक होंगे। मेरी भी अल्लाह ताला से यही दुआ है कि आप सब लोग हमेशा खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला आप सब लोगों को अपने ज़मान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। सो व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ बहुत ही खूबसूरत और stylish फ्रिल के साथ और डिफरेंट डिज़ाइनिंग के साथ नेक पैटर्न के आइडियाज़। सो उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएंगे ये तमाम पैटर्न और तमाम डिज़ाइन। इस वीडियो में मैंने आप लोगों के लिए जितने भी नेक के डिज़ाइन ऐड किए हैं, ये शर्ट्स के लिए, टॉप्स के लिए और baby frock के लिए आप लोग यूज़ कर सकती हैं और ये समर के लिए हैं। अगर आप लोग विंटर में इस टाइप की डिज़ाइनिंग को यूज़ करना चाहें आप तो आप लोग विंटर स्टफ़ प्लस जो है वो लॉन्ग स्लीव्स रख लीजिएगा, ताकि स्टफ़ जो है यही स्टाइल जो है विंटर के लिए भी यूज़ हो सके। जो इस टाइप के बैकलेस में या फिर कोई भी डिफरेंट डिज़ाइनिंग वाले होते हैं डिज़ाइन, उसे भी आप लोग समर के लिए ही रखा करें ताकि वो आ, अच्छे लगें और गर्मियों में इस टाइप के कंफर्टेबल जो पैटर्न है, नेक पैटर्न बहुत प्यारे लगते हैं। फ़्रॉक के ऊपर, शर्ट्स वगैरह के ऊपर आप लोग इस टाइप की डिज़ाइनिंग क्रिएट कर सकती हैं। अगर आप लोग ख़ुद से स्टिच कर लेती हैं ड्रेसेस को तो आप लोग जो है वो पैटर्न को देखें, अपने माइंड में डिज़ाइन रखें और इजीली इस टाइप के सेम टू सेम लुक में डिज़ाइनिंग कर लें। लेकिन अगर आप लोगों को किसी से करवाने हैं तो पैटर्न को सेव करना ज़रूरी है ताकि आप लोग उसे समझा सकें दिखाकर आसानी से। अगर आप लोग इसमें कुछ न्यू डिज़ाइनिंग ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि आप लोगों को लेसेस की स्टाइलिंग ऐड करनी है, बीड्स वगैरह, बटन stylish ऐड करने हैं, फ्लावर्स मिलते हैं लेस वाले वो यूज़ करने हैं, तो आप लोग इस टाइप के नेक पैटर्न में वो तमाम चीज़ें यूज़ कर सकती हैं जो अच्छी लगे और आप लोगों को भी पसंद आए तो आप लोग वो इसमें यूज़ कर सकते हैं। एडिंग करते रहना चाहिए ताकि आपके डिज़ाइन चेंज होते रहें, कुछ ना कुछ न्यू ऐड कर दें, कलर्स चेंज कर दें, लेसेस पैटर्न ऐड कर दें, रिबन से डिज़ाइनिंग कर दें। सेम पैटर्न भी रखें तो भी अच्छे हैं, इनमें कुछ ऐड करें तो बहुत अच्छे लगेंगे। व्यूअर्स, मैंने आप लोगों के लिए अपने चैनल पे बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी अपलोड की हुई हैं। अगर आप लोग देखने में इंटरेस्टेड हैं तो हमारे चैनल का विज़िट करें और अपलोडेड की वीडियोस को जाकर ज़रूर देखें। आपको उन वीडियोस में बहुत सारे स्टाइल, बहुत सारे आइडियाज़ दिखाई देंगे। काफ़ी अच्छी वीडियोस हैं, काफ़ी खूबसूरत स्टाइल हैं जो आप लोगों को पसंद आएंगे इंशाल्लाह से। तो आप लोगों ने ज़रूर देखने हैं, मुझे फ़ीडबैक देखकर बताना है कि आइडियाज़ आपको कैसे लगे। इंशाल्लाह से मैं नई वीडियो में नए डिज़ाइन और नए स्टाइल लेकर आऊँगी, खूबसूरत से आइडियाज़ आपके साथ शेयर करूँगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। और नई वीडियो के लिए कोई भी रिक्वेस्ट हो, कोई नई डिज़ाइनिंग देखनी हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकती हैं, हम आप लोगों की रिक्वेस्ट को ज़रूर कंप्लीट करेंगे। Thank you very much guys, video को देखने के लिए। मिलते हैं जी नई वीडियो में, तब तक के लिए take care, keep supporting me and do subscribe my channel. Thanks for watching, thank you once again. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।